Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 23 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस। ये वर्कशीट 18 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet when people rebel 1857 and after. बेटा पिछली वर्कशीट में हमने देखा था कि 1857 की जो क्रांति हुई थी उससे क्या हुआ, बहुत मतलब अंग्रेज जो थे वो हिल गए थे। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि जो इंडियंस हैं, जो क्रांतिकारी थे, वो इस तरह से विद्रोह करेंगे, लेकिन उन्होंने इस तरह से विरोध विद्रोह किया जिसकी वजह से जो कंपनी थी वो क्या हो गई थी, एक तरफ से हिल गई थी। तो उसने कंपनी ने फाइट बैक किया, उसको जो विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन का रिबल हुआ था, उसको कंट्रोल करने के लिए देखिए आज की वर्कशीट में देखते हैं कि कंपनी ने क्या किया। The company fight back. Unnerved by the scale of the upheaval, the company decide the repress the revolt with the might. अब कंपनी ने क्या सोचा कि जो विद्रोह हुआ है उसको किस तरह से शांत किया जाए, जो लोग विद्रोह कर रहे हैं उनको किस तरह से शांत किया जाए या इस विद्रोह को किस तरह ख़त्म किया जाए। He brought reinforcement from England. उन्होंने क्या किया इसके लिए, और जो फौज थी वो कहाँ से मंगवाई, इंग्लैंड से उन्होंने और फौज मंगवाई। Pass new law to that the rebel could be convicted with the ease and the move into the storm center of the revolt. उन्होंने क्या किया, नए जो भी रिबल कर रहा था, जो भी क्रांतिकारी थे या जो भी विद्रोही थे, उनके अगेंस्ट उन्होंने नए नए रूल्स बना दिए। और इसके अलावा जहाँ पे भी उनकी योजनाएं बना रहे थे ये लोग, वहाँ पे उन्होंने जो कंपनी थी उनके लोगों ने या जो ब्रिटिश थे उन्होंने क्या कर दिया, इसके लिए धावा बोल दिया। Delhi was recapture from the rebel force in September 1857। September 1857 में दिल्ली पर फिर से जो ब्रिटिश थे उन्होंने अपना रूल वहाँ पे कैप्चर, उसको रिकैप्चर कर लिया। The last Mughal emperor Bahadur Shah Zafar was tried to court and sentenced in the life imprisonment. इसके बाद देखो जो लास्ट एम्परर थे, मुगल एम्परर थे बहादुर शाह जफर, उन्हें क्या कर लिया गया, उनको ढूंढकर उनको क्या कर दिया गया, उन्हें कैदी बना दिया गया और पूरे मतलब आजीवन कैदी बना दिया गया उनको, पूरे मतलब जब तक वो जिंदा रहेंगे वो जेल में रहेंगे। He He and his wife Begum Zeenat Mahal were sent to the prison in Rangoon in October 1858. अक्टूबर 1858 में उनकी आ, किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे, बहादुर शाह जफर को और उनकी वाइफ को, दोनों को प्रिजन मतलब उनको कैदी बना दिया गया, जेल में भेज दिया गया। और उसके बाद where he died in 1862, और जहाँ 1862 में उनकी डेथ हो गई। Lucknow was the taken in the March 1858। 18 March 1858 में लखनऊ को भी जो ब्रिटिश थी उसने अपने अंडर ले लिया। Rani Lakshmi was defeated and killed in June 1858। जून 1858 में रानी लक्ष्मीबाई थी उसे भी क्या कर दिया गया, हरा दिया गया और मार दिया गया। A similar fate awaited Rani Avantibai. ऐसा ही रानी अवंतीबाई के साथ हुआ था। हमने देखा कि बहुत पिछले पिछली वर्कशीट में देखा था कि विद्रोह जो किया गया था वो बहुत तेज़ मतलब उग्र हो चुका था, बहुत तेज हो चुका था, लेकिन धीरे धीरे जो मेन नेता थे, जो मेन लीडर्स थे, वो क्या हो रहे थे, मारे जा रहे थे। Tantya Tope escape from the jungle to central India and continue to fight guerrilla was the with the support of many tribal and peasant leader.
अब देखो क्या कहा जा रहा है कि जो तांत्या टोपे थे वो उन वो क्या हुआ, इस जो भी उनका युद्ध हुआ उससे वो कहीं से बचकर निकल गए और वो कहाँ पे सेंट्रल जंगल में चले गए, सेंट्रल इंडिया में, और वहाँ से वो अपना जो युद्ध था वो छेड़ रहे थे, वो अपना जो लड़ाई थी वो कर रहे थे। He was capture tried and kill in April 58 और वो भी क्या हुआ, पकड़े गए और उनको भी 1858 में मार दिया गया। The defeated of the rebel force increase distress. अब जब इस तरह से जो मेन लीडर्स थे उन्हीं को पकड़ के मारा जा रहा था, तो जो आम जो लोगों थे उनके बीच में इस रिबल को लेके क्या हुआ, डर गए वो, उन्होंने इस रिबल का जो विद्रोह था उसका साथ छोड़ दिया। The British also try to the best to win back the loyalty of the people and they announce reward for it. अब अंग्रेजों ने इसके साथ एक और गेम खेला कि जो भी हमारे लिए लॉयल होगा हम उसे रिवॉर्ड देंगे। मतलब एक तो देखो विद्रोह को लोगों को डरा दिया, जिससे लोगों ने विद्रोह, जो आम लोग थे उन्होंने विद्रोह वैसे ही छोड़ दिया। उसके अलावा उन्होंने ये भी बोला कि अगर कोई हमारे साथ जो लॉयल्टी दिखाएगा, हमें जो लॉयल दिखाएगा, हम क्या करेंगे, उसको रिवॉर्ड देंगे। तो बाकी लोगों ने वैसे ही उनका साथ देना छोड़ दिया। तो इस तरह से जो ब्रिटिश थे उन्होंने अपनी वापस से जो फाइट बैक किया, उन्होंने जिस जैसे ही विद्रोह हुआ था उसको पूरी तरह से शांत करके अपना वापस से कब्जा यहाँ पर जमा लिया। ईयर आफ्टर रिबेलियन, उसके कुछ टाइम के बाद में देखते हैं क्या हुआ। The British had regain control the country by the end of the 1859। 1859 के हाफ में क्या हुआ, जो ब्रिटिश थी उसने वापस से पूरी कंट्री पर अपना कंट्रोल ले लिया of 1859, but they could not carry the ruling the land of with this same policy anymore. लेकिन अब जो ब्रिटिश थे पहले की पॉलिसी, जैसे कि वो था ना कि भाई आपकी अगर आपके कोई सन नहीं होगा तो आपकी जो प्रॉपर्टी है हम ले लेंगे, या वो जो सबको उन्होंने कहा था कि क्रिश्चियन बन जाओ, इस तरह से जो रूल कर रहे थे, अब वो पहले की जो उनकी पॉलिसी थी अब वो पॉलिसी यहाँ पर आगे सेम पॉलिसी के साथ में वो आगे रूल नहीं कर सकते हैं। Given below are the important changes that were the introduced by the British. अब यहाँ पे कुछ चेंजेस करे उन्होंने ब्रिटिश ने ना, जिससे कि वो क्या कर सके, यहाँ रूल कर सके, अपना रूल चला सके, इसलिए उन्होंने कुछ चेंजेस किए। तो आइए देखते हैं क्या क्या चेंजेस किए बेटा। The British Parliament pass a new act in 1858, they transfer the power of the East India Company to British Crown. तो उन्होंने क्या किया, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास जो पावर थी उसको कहाँ ट्रांसफर कर दिया, ब्रिटिश क्राउन के पास में। A member of British cabinet was appointed secretary of the state the India and made the responsible for all matter related to the government of India. अब उन्होंने क्या किया, एक ब्रिटिश कैबिनेट बनाया जिसमें एक सेक्रेटरी लिया जो कि क्या कर रहा है, सारे इंडिया के रूल रेगुलेशन को वही देखेगा, वही उस पर ध्यान रखेगा। He was given a council of advice called the Indian council, और जितनी भी एडवाइस देनी है, जितने भी रूल्स बनाने हैं वही बताएगा। इसे हमने क्या कहा, India council. The governor general is India was given the title viceroy. जो जनरल गवर्नर था उसके पद को हटाकर उसको क्या कहा गया, viceroy. That is the personal representative of the crown. Thought these measure the British government accept directly responsibility for the ruling India. अब उन्होंने क्या किया, पहले जो काम कर रही थी ईस्ट इंडिया कंपनी कर रही थी, बट वो क्या था, इनडायरेक्ट काम कर रही थी। अब जितना भी रूलिंग का काम था सारा का सारा जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो रूलिंग के थ्रू इनडायरेक्टली कर रही थी, अब ब्रिटिश ने अपने हाथों में डायरेक्टली ले लिया, सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी सीधी की सीधी उनके हाथों में आ गई। All ruling chiefs of the country were assured that the ter- territory would never be exhumed in future. They were allowed to pass on their kingdom on their heirs, including adopt son. However, they were made to acknowledgement the British queen in the sovereignty paramount. Thus, the Indian ruler were not were to hold their kingdom as subordinate of the British crown. देखो अब क्या कहा गया, अब जो ब्रिटिश थे उन्होंने अब देखो क्योंकि अपने कुछ रूल जो थे उन्होंने चेंज किए, तो उन्होंने ये बोल दिया कि अब जो उनकी टेरिटोरीज है, जो उनकी संपत्ति है या उनकी जो भी मतलब उनकी प्रॉपर्टी है उस पर जो इंडियन की जो प्रॉपर्टी है उस पर ब्रिटिश अपना मतलब जैसे कि हम पहले देख रहे थे कि क्या कर रही थी कि भाई तुम तुम्हारे अगर कोई बेटा नहीं है या कुछ भी नहीं है तो तुम्हारी प्रॉपर्टी हमारे नाम आ जाएगी। लेकिन अब उन्होंने क्या बोला कि अगर तुम्हारी जो प्रॉपर्टी है वो तुम्हारे पास रहेगी, हम उस पर कोई अपना इंटरफेरेंस नहीं देंगे। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि अगर तुम्हारा कोई अडॉप्शन है या जिसे तुम देना चाहते हो उसे तुम दे सकते हो, इसमें हमारी कोई भी प्रॉपर्टी पर हमारा कोई अधिकार नहीं होगा, लेकिन हमारी जो पूरी ये बात तुमको माननी पड़ेगी, जितनी भी जो रूल रेगुलेशन फॉलो होंगे वो किसके होंगे, ब्रिटिश क्वीन, जो ब्रिटिश क्वीन बोलेगी वही आपको करना होगा, उसी को रूल को आपको क्या उन्हीं के रूल को आपको मानना होगा। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा गया, it was decide that the proportion of the Indian soldiers in the army would be reduced and the number of the European soldiers would be increased. It is also decided that instead of recruitment soldier from Awadh, Bihar, Central India, South India, more soldiers would be recruitment from the among the Gorkha, Sikh and the Pathans. तो देखो अब क्या कहा गया, क्योंकि पहले का जो विद्रोह हमने देखा था, जो रिबल देखा था, वो किसकी वजह से हुआ था, जो वहाँ के सोल्जर्स थे उन्होंने ही कहा था कि जो बंदूक वाली हमने देखा था कि राइफल वाली बात हुई थी, उन्होंने कहा था, उन्होंने विद्रोह छेड़ दिया था इसके लिए कि भाई हम नहीं करेंगे। तो अब इससे जो ब्रिटिश थे उन्होंने सबक लिया और उन्होंने ये कह दिया कि जो सोल्जर्स लिए जाएंगे वो इंडियन सोल्जर्स को, उन्होंने अपनी जो आर्मी थी उनसे इंडियन सोल्जर्स को कम कर दिया। उन्होंने कहा भाई इंडियन सोल्जर्स को हम नहीं लेंगे, यूरोपियन सोल्जर्स की जो नंबर था उसको इंक्रीज कर दिया। और इसके अलावा उन्होंने इस बात का भी ध्यान रखा, क्योंकि देखो पहले अवध के जो सोल्जर्स थे उन्होंने इसके लिए विद्रोह किया था, बिहार, सेंट्रल इंडिया और साउथ इंडिया के जो भी सोल्जर्स थे उन्होंने कहा इनको तो हमें लेना ही नहीं है, अगर इंडियंस को लेंगे भी तो गोरखा, सिख एंड पठान को हम अपनी आर्मी में एंड रिकमेंड करेंगे। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया बेटा वर्कशीट में, the land and the property of Muslim was confiscated on a large scale and they treated with the suspicions and hostility. The British believed that they were responsible for the rebel in the big way. अब जो मुस्लिम थे उनकी लैंड और प्रॉपर्टी को क्या कर रहे थे, ब्रिटिश छीन रहे थे या उनसे ले रहे थे। क्यों? क्योंकि उन्हें लगता था जो भी ये जो अठारह सौ सत्तावन में हुआ ये उसका बिग रीज़न क्या था, जो रिबेलियन हुआ उसका बिग रीज़न क्या था, मुस्लिम थे। The British decide to respect the customary religions and social practice of the people of India. उन्होंने क्या कहा, जितने भी इंडिया इंडियन रिलीजन्स हैं, सोशल प्रैक्टिस है या कस्टमरी है, उनको वो क्या करेंगे, उनकी रिस्पेक्ट करेंगे। जैसे पहले उन्होंने क्या कहा था कि हिंदू और मुसलमान को छोड़ो, सब ईसाई बन जाओ, या ईसाई के लिए उन्होंने प्रेफरेंस दी थी। तो अब उन्होंने कहा भी हम तुम्हारे धर्म के मामले जो रिलीजन है उसमें हम कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, हम उनकी रिस्पेक्ट करेंगे। Policy were made of the protect landlord and zamindars and give the security of right the over over their land. देखो क्या कहा, जो लैंडलॉर्ड के लिए जो जमींदार के लिए उन्होंने प्रॉपर्टी के लिए जो रूल्स बनाए थे उसमें उनको क्या कहा था, प्रोटेक्शन दी गई थी और ये बोला गया था कि सिक्योरिटी ऑफ राइट, कि तुम्हारे जो राइट है, तुम्हारे जो लैंड से रिलेटेड तो जो राइट हैं वो तुम्हें दिए जाएंगे, वो जो, जो ज़मीन है वो तुम्हारे पास रहेगी, हमारा इसके अंदर कोई रोल नहीं होगा। Thus a new phase of history began in after 1857। इसके बाद 1857 से कुछ रूल जो थे वो चेंज हो गए, एक न्यू बिगनिंग क्या हुई, न्यू फेज स्टार्ट हो गया। इस, इसमें जो, जो विद्रोह था उसकी वजह से क्या हुआ, कुछ चेंजेस आए। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं बेटा। What did the British do the repress the revolt in 1857? क्या उसको रिप्रेस करने के लिए जो ब्रिटिश थे उन्होंने क्या किया? तो देखो यहाँ से बेटा इसका आंसर होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक हम समझ चुके हैं कि उन्होंने क्या किया था, इंग्लैंड से उन्होंने फौज मंगवाई थी और फौज मंगवाई थी, इसके अलावा न्यू रूल्स बना दिए थे जिसको उनको कंट्रोल करने के लिए जो भी विद्रोह कर रहा था, रिबल कर रहा था, उस जो उनके लिए न्यू रूल्स बनाए गए थे और जो जहाँ पे भी मूवमेंट दिखती थी वो वहाँ पे क्या कर रहे थे, धावा बोल रहे थे। तो ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। Why did the revolt 1857 failed even though the success in the early month, think and write. वो पूछ रहे हैं बेटा कि 1857 का जो रिबल था वो क्या हुआ था, रिवोल्ट था वो क्यों फेल हुआ? हालांकि स्टार्टिंग में बहुत सक्सेस रहा था, अर्ली मंथ में क्या था, बहुत सक्सेस रहा था, लेकिन फाइनली वो फेल क्यों हुआ? तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए बेटा आंसर नंबर 2 देखते हैं। Answer number 2, because the leading rebel leader like Rani Lakshmibai, Tantya Tope were killed. जो मेन लीडर थे वो क्या हो गए थे, उनको मार दिया गया था। Due to which the courage of the people was broken, उसकी वजह से लोगों की हिम्मत टूट गई थी। A lot of people left the rebel, इसकी वजह से क्या होता, बहुत सारे लोगों ने जो रिबल था, जो विद्रोह था, उसको छोड़ दिया था। And to win the trust of the people to the British, British ने लोगों का विश्वास जीतने के लिए also declare a reward for the loyal land owner, उन्होंने लोगों का विश्वास जीतने के लिए क्या किया, रिवॉर्ड को अनाउंस कर दिया। तो एक बार फिर देखते हैं, because the leading rebel leader like Rani Lakshmibai, Tantya Tope were killed, due to which the courage of the people was broken. A lot of people left the rebel and win to the trust of the people. The British also declare an award for the loyal land owners. अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं बेटा। What happened with the freedom fighter 1857? जो भी फ्रीडम फाइटर थे उनके साथ क्या हुआ 1855, 1857 के जो भी फ्रीडम फाइटर थे, तो बेटा हमने देखा सबको क्या हुआ, किसी न किसी तरीके से सब क्या हो गए थे, हार गए थे और उनको मार दिया गया था। तो आंसर नंबर 3 यहाँ से स्टार्ट होगा बेटा। Rani Lakshmibai was the defeated in kill 1858। उसके बाद में रानी अवंतीबाई के साथ भी सेम हुआ और उसके बाद में तांत्या टोपे थे कुछ टाइम तक, तो उन्हें क्या रहा, वो जंगल में भाग रहे थे, बच रहे थे और थोड़ी तरह से युद्ध कर रहे थे, but finally he was capture and try to kill in 1859। तो ये हो जाएगा आंसर नंबर 3। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा। देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है।
Which changes were brought by British in their rule after the revolt of 1857? 1857 के बाद में जो ब्रिटिश थी उन्होंने किस तरह के चेंजेस किए, अपने जो रूल चला रहे थे वो उनमें किस तरह से चेंजेस किए। तो बेटा थोड़ा सा क्वेश्चन लेंथी है तो लेकिन इसमें पॉइंट्स आपको सब लिखने पड़ेंगे। तो हाँ देखिए जो भी बेटा यहाँ पे अंडरलाइन किया गया है, देखिए हाईलाइटेड किया गया है, वो सारा का सारा इसमें आएगा। तो ये है आंसर नंबर 4। ये क्या है बेटा, आंसर नंबर 4। देखो पहले यहाँ से लेके यहाँ तक करना है, उसके बाद में यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जितना भी अंडर हाईलाइटेड किया गया है बेटा, अंडरलाइन किया गया है, ये पोर्शन आ जाएगा आंसर नंबर 4 का। देखो यहाँ से पूरा, यहाँ से लेके यहाँ तक जितना भी हाईलाइटेड है बेटा सारा का सारा आपको करना है। अभी ये सब पूरा समझा चुके हैं आपको, तो इसे नोट कर लीजिए बेटा। आंसर नंबर 4 आपका यहाँ से लेके यहाँ तक हो जाएगा, क्योंकि समय सारे चेंजेस बताने बेटा। 5 मार्क्स में आता है ये क्वेश्चन तो थोड़ा सा लेंथी होगा, तो इसमें सभी आपको बताना है कि उन्होंने कहा था रिस्पेक्ट करेंगे, किसी की ज़मीन नहीं लेंगे हम ना, तो ये पूरा जो सोल्जर्स थे उनको भी, जो यूरोपियन सोल्जर्स थे उनका नंबर बढ़ा दिया था, तो ये पूरा आपको यहाँ से यहाँ तक लिखना होगा, जो हाईलाइटेड किया गया है वो आपका हो जाएगा आंसर नंबर 4। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 क्या है बेटा, What were the causes of these changes in British rule? क्या कोज थे मतलब ब्रिटिश रूल को चेंज, जो रूल चले आ रहे थे उसको चेंज करने के लिए। क्यों? क्योंकि अब जो नई उन्होंने पुराने जो रूल रेगुलेशन बनाए थे इससे वो अपना आगे का सफ़र नहीं कर सकते थे, उसके सारे वो आगे नहीं चल सकते थे, इसीलिए उनको अपने जो रूल थे वो चेंज करने पड़े। तो यहाँ से आ जाएगा आंसर नंबर 5 बेटा। They could not carry on ruling the land with the same policy anymore. वो अपने पुराने जो रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग वो अब रूलिंग नहीं कर सकते थे, इसीलिए जो ब्रिटिश थी उसे अपने रूल जो थे वो चेंज करने पड़े। तो ये हो जाएगा answer number 5। Answer number 5 छोटा है बट 4 जब क्वेश्चन है वो थोड़ा लेंथी है, आप कर लीजिएगा बेटा। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है, थोड़ी सी लेंथी है बट इंटरेस्टिंग है। अपनी वर्कशीट कंप्लीट कीजिए, वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.